हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकें तर्क करेख ले कई लोगों का मानना है भगवान तो हर जगा है लेकिन हमें मंदिर क्यों जाना चाहिए क्या आप जानते हैं इसके पीछे की पूरी कहानी और इसका महत्व तो आज हम आपको इसके बारे में ही विस्तार से बताएंगे भारत हिंदू संस्कृति और परंपरा के लिए जाना जाता है देश भर में विभिन डिजाइन आकार और स्थानों पर कई हिंदू मंदिर बने हैं लेकिन सबी मंदिरों का निर्मान वेदिक साहित्य में वणित रूप में नहीं किया गया है मंदिर जाने के पीछे कारण केवल आशिरवात प्राप्त करना ही नहीं है बलकि वहां जाकर मन को शान्ती और शरीर को उड़जा मिलती है मंदिर का अर्थ मन से दूर कोई स्थान मंदिर एक ऐसा पवित्र स्थान है जहां प्रवेश करने से ही हम सकार्तमक महसूस करते हैं क्योंकि ये मंदिर सब वास्तु अनुसार बनाये जाते हैं और इसे बनाते वक्त भी कई चीज़ों का ध्यान रखा जाता है कहते हैं मंदिर जाना इसलिए जरूरी होता है आप में विश्वास रखेंगी अगर आप नहीं जाएंगे तो आप कैसे व्यक्त करेंगे कि आप देवी देवताओं की तरफ है अच्छे मनभाव से जाने वाले कि सभी तरह की परिशानिया रोज मंदिर जाने से समाप्थ हो जाती है मंदिर जाते रहने से मन में द्रड विश्वास और उमीद की उर्जा का संचार होता है विश्वास की शक्ती से ही धन, समरिधी और पुत्र-पुत्रे रतन की प्राप्थी होती है ऐसी मान लेता है देखा जाये तो हमारे देश में मंदिरों के कुमबंद पिरा मिट के आकार जैसे होते हैं जो कॉस्मिक उर्जा के संपर्क में रहते हैं प्रतिमा का सीधा संबंद उस उर्जा से सदा बना रहता है जब भक्त प्रतिमा के समक्ष जाता है तो उसका brain cosmic wave के संपर्ग में आ जाता है और brain यानी मस्तिक के neurons विशेश प्रकार से सक्रिय होने लगते हैं उस समय भक्त प्रतिमा के सामने जो भी प्रातना करता है उसका फल उसे अवश्य मिलता है प्रातना जितनी गहन होती उतनी ही जल्दी फलित भी होती है कहा ये भी जाता है अगर आपने कोई ऐसा प्रात किया है जिसे आप ही जानते हैं तो आपके लिए प्राश्चित का समय है आप शमा प्रात्ना करके अपने मन को हलका कर सकते हैं उसे मन की बेचैनी खतम होती है और आपका जीवन फिर से सही होने लगता है